हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के सिक्स में। ये जो लिंक दिया गया है आपको आपके ADMITCARD Download करने का बिहार सीएसबीसी के एग्ज़ाम BIHAR FIREMAN CONSTABLE के लिए अब एक्टिव हो चुका है। और आपको बता दें कि ये ग्यारह बजकर जी हाँ पैंतालीस मिनट पर एक्टिव हो चुका है। अगर आप लोग अपना ADMITCARD अभी तक Download नहीं कर पाए हैं तो आप यहाँ से जाके अब Download कर सकते हैं। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे दोस्तों, ये आपको उस पेज पे ले जाया जाएगा जहाँ से आपको अपना ADMITCARD Download करने का लिंक एक्टिव दिखेगा। अब यहाँ से आपको जब क्लिक करेंगे तो ये आपसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उसको डाल के अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद इस कैप्चे को यहाँ सबमिट करके अपना ADMITCARD भी Download कर लेंगे। जी हाँ, मैं अगर आपको यहाँ से दिखलाना चाहूँ तो एक छात्र का हमने यहाँ पे ADMITCARD यानी कि एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ से दिखा रखा है। आप जो भी छात्र हैं अपना ADMITCARD यहाँ से क्लिक करके भी Download कर सकते हैं इस वाले सेक्शन पे। तो जो भी छात्र यहाँ पे अपना ADMITCARD Download कर लेंगे, मैं उनको बताऊंगा कि आपका भी सेंटर जो है डिस्ट्रिक्ट में आप ही के दिया गया है, यानी कि होम सेंटर यहाँ पे फिर से एक बार दिया गया है। पर मैं ADMITCARD यहाँ पे दिखलाना चाहूँगा थोड़ा सा। इन छात्र का ये ADMITCARD है जो कि यहाँ पे इनका जो सेंटर दिया गया है ये मेनली है। यहाँ पे देखने लायक चीज़ें है कि आपका भी सेंटर होम सेंटर है या आउट ऑफ सेंटर है, तो आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट है। तो यहाँ से आपको मैं बता दूँ कि इसका जो इनका जो सेंटर है वो इनका जो परमानेंट एड्रेस है वो दरभंगा के ही छात्र हैं ये, और इनका होम सेंटर जो दिया गया है, मतलब उनका जो सेंटर दिया गया एग्ज़ाम सेंटर, वो होम सेंटर ही दिया गया है, दरभंगा में ही दिया गया है। और इनको बोला गया है कि नौ बजे रिपोर्टिंग टाइम है और आपको कुछ दिशा निर्देश यहाँ से दिए गए हैं। ये दिशा निर्देश जो है क्या है मैं इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार में बताऊंगा, लेकिन दस से लेकर बारह बजे तक आपको ये एग्ज़ाम होगा और उसके बाद जी हाँ आप यहाँ से बाहर निकल सकेंगे एग्ज़ाम देने के बाद। तो आपको अपना जो प्रवेश पत्र है वो वेबसाइट से जाके Download कर लेना है। जैसे कि मैंने आपको बताया है, प्रवेश पत्र के बिना आपको एग्ज़ाम हॉल में और रिपोर्टिंग टाइम से पहले या नौ बजकर बीस मिनट से पहले आपको एंट्री कर लेना है, क्योंकि नौ चालीस के बाद यहाँ पे आपका एंट्री वर्जित हो जाएगा। ये बातें थर्ड पैरा में यहाँ पे लिखा गया है। और जो भी आप अपने जगह पे किसी व्यक्ति को या फिर किसी भी सेटर को बैठाते हैं कि आप उनके जगह पे दूसरे को भी बैठ रहे तो वो तो पकड़ा जाएगा ही। उसके अलावा यहाँ पे उन्होंने अगर आपका नाम लिया तो उनको भी यहाँ पे आईपीसी के धारा बिहार परीक्षा संचालन उन्नीस सौ इक्यासी के तहत आपको यहाँ पे दंडनीय अपराधी माना जाएगा और आपको यहाँ पे जी हाँ इसके लिए दंड के आभारी भी हो सकते हैं। किसी भी परिस्थिति में परीक्षा केंद्र में कोई फेरबदल मान्य नहीं होगा, ये बातें भी यहाँ पे निर्देश में दी गई हैं। कोई भी लिखित सामग्री, आप अपने पास लिखा हुआ कोई भी चीज़, कागज़ हो, क्लिपबोर्ड हो, कैलकुलेटर हो, मोबाइल हो, ब्लूटूथ हो, कोई भी डिजिटल उपकरण या इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस आपको परीक्षा के अंदर ले जाना वर्जित है, यानी कि आप नहीं ले जा सकते हैं। अगला अपडेट है कि परीक्षार्थी परीक्षा समाप्त होने के बाद अपना ओएमआर जो है वो और उसमें उसके अलावा जो पुस्तिका है वीक्षक को सौंप कर जाएंगे, क्योंकि वो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये पुस्तिकाएं जो है, पत्र पुस्तिकाएं और आपका उत्तर पुस्तिका जो है ये जो है केंद्रीय चयन परिषद की संपत्ति है, इन्हें ले जाना का प्रयत्न आपके लिए एक दंडनीय अपराध होगा। तो आप लोग ऐसा ना करेंगे। और ये देखिए, यही चीज़ें मैं हम लोग हमेशा से मांग कर रहे हैं कि आप हमें कार्बन कॉपी दीजिए ताकि पारदर्शिता बनी रहे। आप हमें क्वेश्चन का बुकलेट भी दीजिए ताकि हम इसके लिए बाद में आपत्ति कर सकें कोई भी आयोग के द्वारा गलत आंसर जो दिया गया है वो मान्य है या गलत है, इसको लेकर तो आपत्ति भी हम कर सके। बहुत दिनों से ये सारी चीज़ें मांग हो रही हैं और ये एक सूत्री नहीं, कम से कम बारह सूत्री मांगे हैं, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो बना भी रखा आप लोग के लिए, तो वो सारी चीज़ें आप देखेंगे। बट यहाँ पे ये सारी चीज़ें नहीं मानी गई है इस एग्ज़ाम में भी, और आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें बोला गया है कि देकर ही जाना है एग्ज़ाम हॉल से बाहर। तो अभी फ़िलहाल आप लोग इतना कीजिएगा, इसको फॉलो कीजिएगा। उपस्थित पत्रक जो भी होंगे वहाँ पे पद हिंदी में और अंग्रेजी में अपना हस्ताक्षर अवश्य करें। परीक्षा के दौरान अपना अंगूठा का निशान यानी कि थंब इम्प्रेशन और फोटोग्राफ भी वहाँ पे लिया जाएगा, तो वो ज़रूर दें। परीक्षार्थी अंगूठा का निशान अथवा फोटोग्राफ नहीं देंगे तो इस प्रक्रिया में आने वाली जितने भी आनाकानी करेंगे छात्र, उनको कदाचार का भारी माना जाएगा, उनका परीक्षा भी रद्द कर दिया जाएगा। इस प्रवेश पत्र पर अंकित जो भी व्यक्तिगत विवरण दिए गए हैं, इनके ऑनलाइन आवेदन पत्र के माध्यम से परिषद को उपलब्ध कराए गए हैं और दस्तावेज जो सत्यापन के समय आपसे मांगे जाएंगे उसमें भिन्नता पाई गई तो उम्मीदवारी भी निरस्त की जाएगी। तो आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा है, ये एप्लीकेशन फॉर्म आपके जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे तो वो सारी चीज़ें उसमें वेरी करने चाहिए, जैसे कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट हो जाएगा या फिर आपका मैट्रिक का सर्टिफिकेट हो जाएगा, तो ये सारी चीज़ें यहाँ से मिलाई जाएगी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। कोविड गाइडलाइंस को भी फॉलो करना है, मास्क लगाना है, सोशल डिस्टेंसिंग करना है और कोविड नाइन्टीन से संक्रमण से बचाव हेतु आपको अपना भी ख्याल रखना है, जो कि यहाँ पे गाइडलाइन दिए गए हैं उस गाइडलाइन को पालन करना है। और अभ्यर्थी जो है अपना यहाँ पे हस्ताक्षर करेंगे कब, जब वो एग्ज़ाम सेंटर में चले जाएंगे तब इस ADMITCARD पे उनके सामने जो है अपने वीक्षक के सामने ही सिग्नेचर करेंगे। तो दोस्तों ये छोटा सा अपडेट था जो कि हमने आप तक दिए हैं। इन छात्र ने अपना रोल नंबर मुझे कम मैसेज किया था मेरे व्हाट्सएप पे और कमेंट सेक्शन में भी, तो इनका मैंने ADMITCARD यहाँ पे Download करके उनको शेयर भी कर दिया है। अगर आपका ADMITCARD आपसे Download नहीं हो रहा है तो आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, आपको ज़रूर से वहाँ से रिप्लाई किया जाएगा। ऑल the best, धन्यवाद, मिलेंगे आपसे नए वीडियो में।